गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम चौहान वंश के important question के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर वन है, प्रथम खिलजी सुल्तान जिसने रणथंभौर दुर्ग पर आक्रमण किया था। Option A Alauddin Khilji, option B Jalaluddin Khilji, option C Mubarak Khilji, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा रणथंभौर दुर्ग पर आक्रमण किया गया था दोस्तों। बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दो, राजस्थान के इतिहास का प्रथम जौहर कब हुआ था? राजस्थान के इतिहास का प्रथम जौहर कब हुआ था दोस्तों? ऑप्शन ए तेरह सौ एक ईस्वी में, ऑप्शन बी तेरह सौ तीन ईस्वी में, ऑप्शन सी तेरह सौ पाँच ईस्वी में, ऑप्शन डी तेरह सौ दस ईस्वी में। तो तेरह सौ एक ईस्वी में रणथंभौर में प्रथम जौहर हुआ था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन, हमीर ने अपने पिता जैतर सिंह की स्मृति में कितने खंभों की छतरी का निर्माण रणथंभौर दुर्ग में करवाया था? ऑप्शन ए तीस, ऑप्शन बी बत्तीस, ऑप्शन सी पच्चीस, ऑप्शन डी चालीस। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों बत्तीस, बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर, सिरोही के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? सिरोही के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? Option A Shiv Singh, option B Uday Udaybhan, option C Kumarpal, option D Lumba. तो इसका राइट आंसर है दोस्तों लुम्बा। सिरोही के चौहान वंश का संस्थापक लुम्बा को माना जाता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फाइव, सिरोही के किस चौहान शासक ने पंद्रह सौ पिचहत्तर ईस्वी में अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली थी दोस्तों? Option A Surtan, option B Akheraj, option C Kumarpal, option D Jagmal. तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सुरतान के द्वारा अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली गई थी पंद्रह सौ पिचहत्तर ईस्वी में दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आबू के परमारों का मूल पुरुष किसे माना जाता है दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। Option A Dhumraj, option B Ajaypal, option C Sanjay Singh, option D Vikram Singh. तो इसका राइट आंसर है दोस्तों धूमराज को आबू के परमारों का मूल मूल पुरुष माना जाता है दोस्तों। ए इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवन, भोज परमार ने चित्तौड़ दुर्ग में किस मंदिर का निर्माण करवाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि भोज परमार ने चित्तौड़ दुर्ग में किस मंदिर का निर्माण करवाया था? ऑप्शन ए त्रिभुवन नारायण मंदिर का, ऑप्शन बी श्याम मंदिर का, ऑप्शन सी लक्ष्मीनाथ मंदिर का, ऑप्शन डी पार्श्वनाथ का मंदिर। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण करवाया था। ए इसका राइट आंसर है दोस्तों, और ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एट, आबू का कौन सा परमार राजा परमारों का मरुमंडल महाराज कहलाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि आबू का कौन सा परमार राजा परमारों का मरुमंडल महाराज कहलाता था? Option A Ram Singh Parmar, option B Ajay Ajay Singh Parmar, option C Vijay Singh Parmar, option D Singhraj Parmar. तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सिंहराज परमार मरुमंडल कहलाता था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन, अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना दुर्ग पर विजय के पश्चात दुर्ग किसको सौंप दिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना दुर्ग पर विजय के पश्चात दुर्ग किसको सौंप दिया था, किसको दे दिया था दोस्तों? ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक को, ऑप्शन बी कमालुद्दीन को, ऑप्शन सी विजय परमार को, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों कमालुद्दीन को, कमालुद्दीन को सिवाना दुर्ग सौंप दिया था विजय के पश्चात अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा दोस्तों। बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दस, तेरह सौ आठ ईस्वी में सिवाना पर विजय के पश्चात अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना का नाम रख दिया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। Option A A Faizabad, option B Khairabad, option C Mominabad, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों खैराबाद रख दिया था किसका नाम? सिवाना का। बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर का नाम बदलकर क्या रख दिया था? Option A Faizabad, option B Khairabad, option C Jalalabad, option D Mirzabad. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है जलालाबाद। अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर का नाम रख दिया था दोस्तों। सी इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बारह, अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर पर कब आक्रमण किया था? ऑप्शन ए तेरह सौ आठ ईस्वी में, ऑप्शन बी तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में, ऑप्शन सी तेरह सौ पाँच ईस्वी में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जालोर पर आक्रमण किया गया था दोस्तों। बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेरह, जालोर दुर्ग को किस नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि जालोर दुर्ग को किस नाम से जाना जाता है? Option A Songarh Durg, option B Junagadh Durg, option C Samgarh Durg, option D Mohangarh Durg. तो सोनगढ़ दुर्ग के नाम से जालोर दुर्ग को जाना जाता है दोस्तों। ए इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौदह, वीरमदेव को अलाउद्दीन खिलजी की कौन सी पुत्री से प्रेम हो गया था? वीरमदेव को अलाउद्दीन खिलजी की कौन सी पुत्री से प्रेम हो गया था दोस्तों? Option A Firoza, option B Shabnam, option C Noora, option D इनमें से कोई नहीं। तो फिरोजा से वीरमदेव को प्रेम हो गया था दोस्तों। ए इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, तेरह नौ सौ साठ ईस्वी में, नौ सौ साठ ईस्वी में चौहानों की नाडोल शाखा की स्थापना किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि नौ सौ साठ ईस्वी में चौहानों की नाडोल शाखा की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए लक्ष्मण लक्ष्मण चौहान ने, ऑप्शन बी कीर्तिपाल ने, ऑप्शन सी उदयभान सिंह ने, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों लक्ष्मण सिंह चौहान के द्वारा नौ सौ साठ ईस्वी में नाडोल शाखा की स्थापना की गई थी दोस्तों। ए इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह है दोस्तों, जालोर के चौहान राजवंश का संस्थापक कौन था? जालोर के चौहान राजवंश का संस्थापक कौन था? Option A Laxman Chauhan, option B Kirtipal, option C Samar Singh, option D Ram Singh. तो इसका राइट आंसर है दोस्तों कीर्तिपाल के द्वारा जालोर के चौहान वंश की स्थापना की गई थी दोस्तों। बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सत्रह, राजस्थान का सबसे प्राचीनतम चौहान राजवंश किसे माना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि राजस्थान का सबसे प्राचीनतम चौहान राजवंश किसे माना जाता है? ऑप्शन ए रणथंभौर के चौहान, ऑप्शन बी बूंदी के चौहान, ऑप्शन सी सांबर के चौहान, ऑप्शन डी जालोर के चौहान। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सांबर के चौहान को सबसे प्राचीनतम राजवंश माना जाता है दोस्तों। पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में सांबर के चौहानों की स्थापना की गई थी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अठारह, जालोर के कौन से शासक ने सामंत सिंह को पराजित किया था? जालोर के कौन से शासक ने सामंत सिंह को पराजित किया था? ऑप्शन ए कीर्तिपाल ने, ऑप्शन बी सामंत सिंह ने, ऑप्शन सी अभय सिंह ने, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों कीर्तिपाल के द्वारा सामंत सिंह को पराजित किया गया था। ए इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किसने कोटा के राम सिंह को राव की उपाधि प्रदान की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि किसने कोटा के राम सिंह को राव की उपाधि प्रदान की थी? Option A Aurangzeb, option B Jahangir, option C Akbar, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों औरंगजेब के द्वारा राम सिंह को राव की उपाधि प्रदान की गई थी दोस्तों। ए इसका राइट आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बीस, माधो सिंह कोटा का स्वतंत्र शासक कब बना था? माधो सिंह कोटा का स्वतंत्र शासक कब बना था दोस्तों? ऑप्शन ए पंद्रह सौ पिचानवे ईस्वी में, ऑप्शन बी सोलह सौ पाँच ईस्वी में, ऑप्शन सी सोलह सौ इकतीस ईस्वी में, ऑप्शन डी सोलह सौ पच्चीस ईस्वी में। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सोलह सौ इकतीस में माधो सिंह कोटा का स्वतंत्र शासक बना था। सी इसका राइट आंसर है दोस्तों। Thank you दोस्तों।